Hello everyone, how you all doing? I hope you all are doing great. तो अभी हम लोग बात करने वाले एनालिसिस Equation के बारे में। तो फोरियर सीरीज़ में हमने ऑलरेडी सिंथेसिस Equation का यूज़ देखा था, हमने सिंथेसिस Equation का यूज़ किया था और सिग्नल के लिए हमने ऑब्टेन किया था फोरियर सीरीज़ कोएफिशिएंट, और कोई कोई केस में हमें फोरियर सीरीज़ कोएफिशिएंट दिया हुआ था और हमने सिग्नल के लिए इक्वेशन ऑब्टेन किया था with the help of synthesis Equation. तो अभी हम लोग एनालिसिस Equation के कुछ एग्जांपल्स कंसिडर करने वाले हैं। हमने डिस्कस किया था फोरियर सीरीज़ में तो इक्वेशन बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। एक जो इक्वेशन होता है वो होता है सिंथेसिस Equation और दूसरा जो इक्वेशन होता है वो होता है एनालिसिस Equation. तो सिंथेसिस Equation के बारे में हमने ऑलरेडी डिस्कस किया, अभी हम लोग एनालिसिस Equation के कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। एनालिसिस Equation को हम लोग कुछ इस तरीके से लिखते हैं, A K is equal to one upon T integral lower limit minus T upon two upper limit T upon two x of T into e to the power minus j omega T d T. तो ये होता है हमारे पास ये सिंथेसिस Equation. तो यहाँ पर सिंथेसिस Equation के ऊपर हमने एक फर्स्ट एग्जांपल कंसीडर किया है। यहाँ पर हमने कंसीडर किया यह है पीरियोडिक गेट पल्स। तो यहाँ पर ये जो पीरियोडिक गेट पल्स है इसके लिए हमें Fourier series coefficient find out करना है with the help of this analysis Equation. तो ये जो एनालिसिस Equation है इसका यूज़ करते हुए ये जो पीरियोडिक गेट पल्स है इसके लिए हमें Fourier series coefficient find out करना है। तो क्वेश्चन हमें क्या बोल रहा है, find Fourier series coefficient for the given periodic gate pulses using analysis Equation. तो सबसे पहले अगर हम लोग ये गेट पल्स को अगर हम लोग कंसिडर करें, मान लेते हैं जो गेट पल्स का जो टाइम पीरियड है वो है टी, टी टाइम पीरियड के बाद ये जो गेट पल्सेज होगी वो अपने आप को रिपीट करते जाएँगी। तो हम लोग कोई भी एक गेट पल्स कंसिडर कर लेते हैं। तो हमने ये वाली पल्स कंसिडर करी, इसका जो एग्जिस्टेंस का जो ड्यूरेशन है वो है माइनस टी वन से प्लस टी वन के बीच में, और यहाँ पर सभी गेट पल्स की जो वैल्यू कितनी है वो है वन। तो यहाँ पर अभी हम लोग क्या करेंगे, हम लोग अप्लाई करेंगे एनालिसिस Equation. तो हम लोग ये वाली गेट पल्स को कंसिडर करते हुए चल रहे हैं और इसका existing limit minus T one से प्लस टी वन के बीच में। तो यहाँ पर हम लोग lower limit minus T one upper limit plus T one consider करेंगे और एक्स ऑफ टी के जगह क्या पुट कर देंगे वन, क्योंकि जो गेट पल्स है इसकी वैल्यू कितनी है वो है वन। तो यहाँ पर हमें मिल जाएगा वन और हमें मिलेगा e to the power minus j omega T d T. तो हमें कुछ इस तरीके से मिलेगा A K is equal to one upon T integral lower limit minus T one upper limit plus T one, one into e to the power minus j omega naught T d T, one into e to the power minus j omega naught T d T, one इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा तो अल्टीमेटली हमें क्या मिलेगा e to the power minus j omega naught T d T. अभी इसको हम लोग इंटीग्रेट कर देंगे और जो वन अपॉन टी होगा वो एज इट इज़ होगा। तो ये वाले टर्म को अगर हम लोग इंटीग्रेट करते हैं तो मिल जाएगा e to the power minus j k omega naught T और डिनोमिनेटर में हमें क्या मिलेगा माइनस जे के ओमेगा नॉट। और सिमिलरली जो लोअर लिमिट होगी वो होगी माइनस टी वन और जो अपर लिमिट होगी वो होगी प्लस टी वन। अभी नेक्स्ट स्टेप में हम लोग क्या करेंगे, जो हमने जो टी जो कंसिडर किया इसके साथ हम लोग कंसिडर कर लेंगे के ओमेगा नॉट, तो हमें मिल जाएगा one upon k omega naught T. और यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर अभी हम लोग लिमिट पुट कर देंगे तो सबसे पहला टी के जगह हम लोग ये प्लस टी वन को पुट करें तो हमें मिल जाएगा e to the power minus j k omega naught T one माइनस साइन ये टी के जगह जब हम लोग ये माइनस टी वन को पुट करेंगे तो ये माइनस साइन और ये माइनस साइन हमें मिल जाएगा e to the power j k minus minus हो जाएगा प्लस हमें मिल जाएगा e to the power j k omega naught T one और जैसे कि हमने डिस्कस किया, ये जो के ओमेगा नॉट है उसको हमने यहाँ पर कंसिडर कर लिया तो डिनोमिनेटर में हमें क्या मिलेगा? हमें मिलेगा माइनस जे अब ये जो माइनस साइन है उसको हम लोग न्यूमरेटर में भेज देंगे, जिसकी वजह से जो ई का जो पावर है, जो नेगेटिव है, वो पॉजिटिव हो जाएगा और यहाँ पर जो ई का जो पावर है वो नेगेटिव हो जाएगा। तो हमें मिल जाएगा ई टू दी पावर ये माइनस साइन को हमने न्यूमरेटर में भेज दिया, जिसकी वजह से ये वाला जो टर्म है e to the power minus j k omega naught T one वो बन जाएगा e to the power j k omega naught T one minus sign और ये वाला जो टर्म है e to the power j k omega naught T one ये बन जाएगा e to the power minus j k omega naught T one और डिनोमिनेटर में जे तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें, ये पूरे को हमने यहाँ पर फिर से लिखा और ये one upon k omega naught T उसको हमने यहाँ पर कंसिडर किया k one upon k omega naught T e to the power j k omega naught T one minus e to the power minus j k omega naught T one और डिनोमिनेटर में जे अभी हम लोग क्या करेंगे, हमें जो मिला है इसके साथ हम लोग टू को मल्टीप्लाई कर देंगे और डिवाइड कर देंगे। तो इसके साथ अगर हम लोग टू को मल्टीप्लाई करें और डिवाइड करें तो हमें मिल जाएगा वन इंटू टू डिनोमिनेटर में k omega naught T e to the power j k omega naught T one minus e to the power minus j k omega naught T one और डिनोमिनेटर में हमने कंसिडर किया टू। हमने ये पूरे को टू के टू के साथ मल्टीप्लाई किया और टू के साथ डिवाइड किया। यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, जैसे कि हमें पता है जो टाइम पीरियड होता है वो बराबर में होता है two pi over omega naught. Omega naught को टी के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे, हमें मिल जाएगा omega naught T is equal to two pi. तो ये जो ओमेगा नॉट टी है इसकी जगह हम लोग क्या कंसिडर कर लेंगे, ये ओमेगा नॉट टी की जगह हम लोग कंसिडर कर लेंगे टू पाई। और यहाँ पर अगर हम लोग देखें पूरा जो टर्म है e to the power j k omega naught T है, पूरा जो हमें जो एक्स रिलेशन जो मिला है e to the power j k omega naught T one minus e to the power minus j k omega naught T one और डिनोमिनेटर में टू जे जे अपियर कर रहा है और माइनस साइन है, उसका मतलब ये पूरा जो टर्म होगा किसके बराबर में होगा, साइन फंक्शन के। तो ये पूरा जो टर्म होगा, ये पूरा जो रिलेशन है वो बराबर में होगा sine k omega naught T one के। वन इंटू टू, टू के बराबर में हो जाएगा, तो यहाँ पर हमने टू कंसिडर किया और ओमेगा नॉट टी जैसे कि हमने डिस्कस किया time period two pi upon omega naught, omega naught को टी के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे, omega naught is equal to two pi. तो omega naught, omega naught T के जगह हम लोग क्या पुट कर देंगे टू पाई, तो हमें मिल जाएगा two upon k into two pi sine k omega naught T one. इसको टू के यहाँ से अगर हम लोग देखें, यहाँ से टू कैंसिल हो जाएगा न्यूमरेटर से और डिनोमिनेटर से भी टू कैंसिल हो जाएगा, तो हमें क्या मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा A k is equal to sine k omega naught T one और डिनोमिनेटर में पाई के। तो ये फोरियर सीरीज कोएफिशिएंट होता है किसके लिए, पीरियोडिक गेट फंक्शन के लिए। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, इतना इंपॉर्टेंट है क्या हम लोग इसको आगे यूज़ करेंगे, तो आप इसको नोट डाउन कर लो, मैं इसको रिपीट करूँगा। फोरियर सीरीज जो कोएफिशिएंट होता है पीरियोडिक गेट फंक्शन का वो होता है ए के, जो के बराबर में होता है sine k omega naught T one denominator में पाई के, sine k omega naught T one और डिनोमिनेटर में पाई के। ये ओमेगा नॉट होता है फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, टी वन हमें इंडिकेट करता है half part of the gate pulse, और जो के होता है वो हमें इंडिकेट करता है हार्मोनिक, राइट। टी वन हमें क्या इंडिकेट करता है, यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें यहाँ से यहाँ तक का जो गैप है वो क्या है, वो है टी वन। तो वही ये जो गेट पल्स का जो हाफ जो पार्ट होता है वो हमें इंडिकेट करता है टी वन। तो यहाँ पर जो फोरियर सीरीज कोएफिशिएंट होता है, पीरियोडिक गेट फंक्शन का फोरियर सीरीज कोएफिशिएंट क्या होता है, A K is equal to sine k omega naught T one और डिनोमिनेटर में पाई के। तो सिमिलरली अभी हमने यहाँ पर क्या किया, यहाँ पर हमने यूज़ किया एनालिसिस Equation, I mean ये इक्वेशन हमने यूज़ किया जिसको हम लोग बोलते हैं एनालिसिस Equation. और ये एनालिसिस Equation यूज़ करते हुए जो पीरियोडिक गेट फंक्शन है इसका हमने फोरियर सीरीज कोएफिशिएंट ऑब्टेन किया, जो कि A K is equal to sine k omega naught T one और डिनोमिनेटर में पाई के। सिमिलरली नेक्स्ट एग्जाम्पल कंसिडर कर लेते हैं, just wait for a second. यहाँ पर हमने नेक्स्ट, नेक्स्ट एग्जाम्पल कंसिडर किया, एग्जाम्पल्स ऑन एनालिसिस Equation. यहाँ पर हमें Fourier series coefficient find out करना है ये पीरियोडिक इंपल्स ट्रेन का एनालिसिस Equation का यूज़ करते हुए। तो यहाँ पर ये जो पीरियोडिक इंपल्स ट्रेन है इसके बारे में हमने बहुत बार डिस्कस किया, इसको हम लोग शो करते हैं पी ऑफ टी से, और मैथमेटिकली इसको हम लोग कैसा शो करते हैं इसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। तो ये पीरियोडिक इंपल्स ट्रेन है जिसके एग्जिस्टेंस का ड्यूरेशन माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी के बीच में। टी पर हमें एक इंपल्स मिल रहा है, इंपल्स की वैल्यू है वन, टू टी पर इंपल्स मिल रहा है, वैल्यू है वन, थ्री टी पर इंपल्स मिल रहा है, वैल्यू है वन, फोर टी पर इंपल्स मिल रहा है, वैल्यू है वन, माइनस टी पर इंपल्स मिल रहा है, वैल्यू है वन, माइनस टू टी पर इंपल्स मिल रहा है, वैल्यू है वन, माइनस थ्री टी पर इंपल्स मिल रहा है, वैल्यू है वन। और ये पूरी जो सीरीज़ होगी माइनस इन्फिनिटी तक के जाएँगी और ये पूरी जो सीरीज़ होगी वो प्लस इन्फिनिटी तक के जाएँगी। तो हमें क्वेश्चन क्या बोल रहा है, find Fourier series coefficient for this periodic impulse train. ये पीरियोडिक इंपल्स ट्रेन के लिए हमें Fourier series coefficient find out करना है एनालिसिस Equation का यूज़ करते हुए। तो सबसे पहले अगर हम लोग देखें ये जो पीरियोडिक इंपल्स ट्रेन हमने जो कंसिडर किया है इसको हम लोग मैथमेटिकली किस तरीके से शो करते हैं, ये पीरियोडिक इंपल्स ट्रेन को हम लोग मैथमेटिकली कुछ इस तरीके से शो करते हैं, very important. P of T is equal to summation k is equal to minus infinity to plus infinity del of T minus K T. यहाँ पर जब हम लोग के की जगह प्लस वन और माइनस वन पुट करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, हमें एक प्लस वन पर इम्पल्स मिलेगी, आई मीन प्लस टी पर हमें एक इम्पल्स मिलेगी और माइनस टी पर इम्पल्स मिलेंगी। सिमिलरली यहाँ पर अगर हम लोग देखें, यहाँ पर ये जो पीरियोडिक इंपल्स ट्रेन का जो मैथमेटिकल रिलेशन है, के की जगह जब हम लोग प्लस टू और माइनस टू पुट करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, टू टी पर हमें एक इम्पल्स मिलेगा और माइनस टी पर हमें एक इम्पल्स मिलेगा, वैल्यू होगी वन। कैसे, तो बात कर लेते हैं इसी के बारे में। तो यहाँ पर सबसे पहले जो के, इसके जगह हम लोग पुट करेंगे वन, तो के की जगह जब हम लोग वन पुट करेंगे तो वन इंटू टी हमें क्या मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा टी। इतने ही टर्म को हमें कंसिडर करना और जो के की जो वैल्यू है माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी है, तो इतने टर्म को हमें कंसिडर करना है del of T minus K T. तो के की जगह हम लोग पुट कर देंगे वन, वन इंटू टी हमें मिल जाएगा टी, तो हमें मिल जाएगा del of T minus T. T minus T को जीरो के साथ इक्वेट कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, T is equal to T. अभी हम लोग यहाँ के की जगह माइनस वन पुट करेंगे, के की जगह जब हम लोग माइनस वन पुट करेंगे तो हमें मिल जाएगा del of T minus minus one into T, ये माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, हमें मिल जाएगा del of T plus T. T plus T को जीरो के साथ इक्वेट कर देंगे, हमें मिल जाएगा T is equal to minus T. ये हमें क्या इंडिकेट कर रहा है, T is equal to minus T पर हमें एक इम्पल्स मिलेगा, वैल्यू होगी वन। ये हमें क्या इंडिकेट कर रहा है, T is equal to plus T पर हमें एक इम्पल्स मिलेगा, वैल्यू होगी वन। और जैसे कि हमने डिस्कस किया था, time T is equal to T पर हमें एक इम्पल्स मिल रहा है, वैल्यू है वन, और time T is equal to minus T पर हमें एक इम्पल्स मिल रहा है, वैल्यू है वन।
Similarly just wait for a second, अभी हम लोग ये के की जगह क्या पुट करेंगे, टू पुट करेंगे, प्लस टू और माइनस टू। तो के की जगह जब हम लोग प्लस टू और माइनस टू पुट करेंगे तो माइनस टू टी पर इम्पल्स मिलेगा, वैल्यू होगी वन, और टू टी पर इम्पल्स मिलेगा, वैल्यू होगी वन। सारे इम्पल्सेस की जो वैल्यू होगी जो कि आपको माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी के बीच में मिलेंगी, सारे इम्पल्सेस की जो वैल्यू होगी वो वन ही होने वाली है, क्योंकि जो डेल है उसका जो कोएफिशिएंट है वो वन है। तो माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी के बीच में जितने भी आपको इम्पल्सेस मिलेंगे सारे इम्पल्सेस की जो वैल्यू होगी वो होगी वन। ये डेल के आगे अगर टू लिखा होता है, डेल का कोएफिशिएंट अगर टू होता तो आप बोल सकते थे जितने भी हमें इम्पल्सेस मिलेंगे माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी के बीच में सारे इम्पल्सेस की जो वैल्यू होगी वो कितनी होगी, वो होगी टू। मगर यहाँ पर डेल का जो कोएफिशिएंट है वो है वन, तो माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी के बीच में जितने भी हमें इम्पल्सेस मिलेंगे सारे इम्पल्सेस की जो वैल्यू होगी वो कितनी होगी, वो होगी वन। तो अभी हम लोग के की जगह टू और माइनस टू पुट करेंगे तो सबसे पहले के की जगह अगर हम लोग plus two put, two put करें तो हमें मिल जाएगा, प्लस टू पुट करें तो हमें मिल जाएगा del of T minus two T. T minus two T को जीरो के साथ इक्वेट करेंगे, T is equal to T two T. K की जगह भी माइनस टू पुट करेंगे, हमें मिल जाएगा del of T minus minus two T. मिल जाएगा del of T plus two T, T plus two T को जीरो के साथ इक्वेट करेंगे, T is equal to minus two T. T is equal to two T, T is equal to minus two T पर हमें इम्पल्स मिलेगा, इम्पल्स की वैल्यू कितनी होगी, वो होगी वन। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें T is equal to two T, T is equal to minus two T पर हमें इम्पल्स मिल रहा है, वैल्यू कितनी है वो है वन। सिमिलरली यहाँ पर आपको के की जगह प्लस थ्री और माइनस थ्री पुट करना होगा। तो जब आप प्लस थ्री पुट करोगे तो आपको मिलेगा T is equal to three T, जैसे कि हमें यहाँ पर मिला था। और जब माइनस थ्री पुट करेंगे तो हमें मिलेगा T is equal to minus three T. तो इसका मतलब माइनस थ्री टी और प्लस थ्री टी पर हमें इम्पल्स मिलेगा, माइनस थ्री टी और प्लस थ्री टी पर हमें इम्पल्सेस मिल रहे हैं, और जो इम्पल्सेस की जो वैल्यू है वो कितनी है, वो है वन। तो कुछ इस तरीके से ये जो मैथमेटिकल इक्वेशन होता है ये एसोसिएटेड होता है पीरियोडिक इम्पल्स ट्रेन का। पीरियोडिक इम्पल्स ट्रेन का जो मैथमेटिकल नाम होता है वो ये इक्वेशन होता है, P of T is equal to summation K is equal to minus infinity to plus infinity del of T minus K T. तो हमें क्या फाइंड आउट करना है, जो पीरियोडिक इम्पल्स ट्रेन है इसके लिए हमें फाइंड आउट करना है Fourier series coefficient with the help of analysis equation. तो यहाँ पर हमने एनालिसिस इक्वेशन कंसीडर किया, A K is equal to one upon T integral lower limit minus T upon two upper limit T upon two X of T into e to the power minus J K omega naught T D T. तो हम लोग यहाँ पर ये वाली इंपल्स कंसिडर कर लेते हैं, मान लेते हैं जो इंपल्स है इसके एग्जिस्टेंस का duration minus T upon two से प्लस टी अपॉन टू के बीच में। तो जो एग्जिस्टिंग लिमिट होगी वो सेम होगी माइनस टी अपॉन टू से प्लस टी अपॉन टू के बीच में। और ये एक्स ऑफ टी की जगह हम लोग क्या पुट करेंगे, डेल ऑफ टी, क्योंकि हमें कौन सा सिग्नल मिल रहा है, इम्पल्स सिग्नल। तो यहाँ पर ये एक्स ऑफ टी की जगह क्या आ जाएगा, डेल ऑफ टी। या फिर मैं सिंपल वर्ड में बोलूँ, यहाँ पर ये हमने minus T upon two T upon two जो लिमिट कंसिडर करी है इसके बीच में कौन सा सिग्नल एग्जिस्ट कर रहा है, स्टेप सिग्नल एग्जिस्ट कर रहा है या नहीं, इम्पल्स सिग्नल एग्जिस्ट कर रहा है, जिसको हम लोग शो करते हैं डेल ऑफ टी से। तो यहाँ पर ये जो एक्स ऑफ टी है इसके जगह क्या आ जाएगा, del of T into e to the power minus J K omega naught T D T.
यहाँ पर अभी हम लोग अप्लाई करेंगे shifting property of impulse function. तो shifting property of impulse function के हिसाब से यहाँ पर ये जो टर्म है, ये जो सिग्नल है, उसको अगर हम लोग इम्पल्स सिग्नल के साथ मल्टीप्लाई करके इंटीग्रेट कर दें माइनस टी अपॉन टू से प्लस टी अपॉन टू के बीच में, तो हमें क्या मिलेगा? हमें मिलेगा ये वाला signal e to the power minus j k omega naught t, जहाँ पर ये इम्पल्स एग्जिस्ट करता है। और ये इम्पल्स कहाँ पर एग्जिस्ट करता है? T is equal to zero पर। तो जैसे कि हमने डिस्कस किया, हमें ये वाला सिग्नल मिलेगा। तो सबसे पहला है जो वन अपॉन टी, उसको हमने यहाँ पर कंसिडर किया A k is equal to one upon t. तो यहाँ पर ये जो सिग्नल है इसको हम लोग इम्पल्स के साथ मल्टीप्लाई करके इंटीग्रेट कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा? ये वाला signal e to the power minus j k omega naught t, जहाँ पर ये इम्पल्स एग्जिस्ट करता है। तो ये इम्पल्स कहाँ पर एग्जिस्ट करता है? T is equal to zero पर, तो t is equal to zero. यहाँ पर ये जो टी जो दिखाई दे रहा है इसके जगह पुट कर देंगे जीरो, हमें मिल जाएगा one upon t e to the power minus j k omega naught zero. E to the power zero हमें पता है वो वन के बराबर में होता है, तो जो पूरा जो टर्म होगा e to the power minus j k omega naught zero, ये वन के बराबर में होगा। तो जो ए के है वो बराबर में होगा वन अपॉन टी के। इसका मतलब जो फोरियर सीरीज कोएफिशिएंट होता है पीरियोडिक इंपल्स ट्रेन का, वो ए के वो बराबर में होता है वन अपॉन टी के। यहाँ पर अगर हम लोग देखें के वाला कोई टर्म नहीं है, इसका मतलब there is no term of k. जो फोरियर सीरीज कोएफिशिएंट होता है पीरियोडिक इंपल्स ट्रेन का, वो इंडिपेंडेंट होता है किसके ऊपर? हार्मोनिक के ऊपर, जिसको हम लोग शो करते हैं के से। There is no term of k, hence Fourier series coefficient for periodic impulse train is independent of k. तो यहाँ पर ये जो periodic impulse train, very very important, periodic impulse train का अगर फोरियर सीरीज कोएफिशिएंट अगर आपको कोई पूछ लेता है what is Fourier series coefficient, या फिर एग्जाम्पल में भी एमसीक्यूज़ में भी आ जाता है बहुत बार जो फोरियर सीरीज कोएफिशिएंट होता है, अगर आप कोई हायर लेवल का एग्जाम अगर अटेंड कर रहे हो तो ये सब ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो कि एमसीक्यू में पूछे जाने की बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटीज़ होती है। तो जो फोरियर सीरीज कोएफिशिएंट होगा पीरियोडिक इंपल्स ट्रेन का, जो फोरियर सीरीज कोएफिशिएंट होगा वो क्या होगा? पीरियोडिक इंपल्स ट्रेन का जो फोरियर सीरीज कोएफिशिएंट है वो होगा वन अपॉन टी। तो जैसे कि हमने डिस्कस किया, जो पीरियोडिक इंपल्स ट्रेन होगा उसका जो फोरियर सीरीज कोएफिशिएंट क्या है, पीरियोडिक इंपल्स ट्रेन को हम लोग शो करते हैं पी ऑफ टी से, राइट। तो पीरियोडिक इंपल्स ट्रेन का जो फोरियर सीरीज कोएफिशिएंट होता है वो होता है वन अपॉन टी। सिमिलरली अगर हम लोग शिफ्टेड इंपल्स कंसीडर करें तो, तो यहाँ पर हमने कंसीडर किया है shifted impulse P of t minus t naught. तो यहाँ पर इसका जो फोरियर सीरीज कोएफिशिएंट होगा वो ये वाले सिग्नल का फोरियर सीरीज कोएफिशिएंट होगा जो कि होगा one upon t, one upon t, one upon t हमने कंसीडर किया। इसके साथ हम लोग एक एक्सपोनेंशियल मल्टीप्लाई कर देंगे जिसका जो पावर होगा वो नेगेटिव होगा क्योंकि यहाँ पर माइनस साइन है, shifting property e to the power minus j k omega naught, और यहाँ पर हमने कंसीडर किया है टी वन। एक्चुअली यहाँ पर अगर हम लोग देखें यहाँ पर टी नॉट आना चाहिए, यहाँ पर टी वन नहीं आना चाहिए क्योंकि यहाँ पर शिफ्टिंग कितने से दी गई है, टी नॉट से दी गई है, तो यहाँ पर ओमेगा नॉट के बाद आएगा टी नॉट, राइट। तो अगर हमें शिफ्टेड इंपल्स अगर मिलता है उसके लिए जो फोरियर सीरीज कोएफिशिएंट होगा वो होगा e to the power minus j k omega naught t naught into one upon t.
सिमिलरली अगर हमें कुछ इस तरीके से अगर हमें शिफ्टेड इम्पल्स मिलता है, यहाँ पर हमें शिफ्टिंग कितने से दी गई है टी वन से और एडवांसमेंट वाला केस है तो इसके लिए जो फोरियर सीरीज कोएफिशिएंट होगा वो होगा e to the power j k omega naught T one into one upon T. तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आप ये दोनों को नोट डाउन कर लो। यहाँ पर हमने सिंपली शिफ्टिंग प्रॉपर्टी अप्लाई करी है। तो ये हमने कुछ एग्जाम्पल्स देखे हैं एनालिसिस इक्वेशन के ऊपर, कुछ इस तरीके से क्वेश्चन फ्रेम किए जाते हैं एनालिसिस इक्वेशन के ऊपर। तो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट में हम लोग डिस्कस करने वाले एक रूल के बारे में, जिसके हेल्प से हम लोग इवेल्युएट कर पाएंगे कोई भी इनडिटर्मिनेट फंक्शन को।